अमित शाह साहब जो फादर हैं जय शाह साहब के, उन्होंने बयानात दिए हैं। ये तो उन्होंने जय शाह साहब के कहने पे दे दिया बयान। एक टूर्नामेंट है ना चैंपियंस ट्रॉफी, अगर हाइब्रिड मॉडल पे जोर डाला गया तो 2025 से लेके 2031 तक 3 टूर्नामेंट हैं इंडिया में।
मुझे ना थोड़ा सा शक होने लग रहा है, मैं बड़ा एडवोकेट करता रहा हूँ नहीं चैंपियंस ट्रॉफी इंडिया आएगी, ये आएगी, वो आएगी, लेकिन मुझे ना आपको कोई जिसे बोलते हैं ना कि अजीब सी सिचुएशन बन गई है, मैं खुद घबरा रहा हूँ, जिसे बोलते हैं ना तरेड़े उठ रही हैं पंजाबी में कहते हैं, समझ नहीं आ रही कि क्या सिचुएशन हो रही है, क्योंकि इंडिया के ऊपर बात आती है वो बात ही नहीं करते हैं।
कि शायद कहीं इंडियन क्रिकेट टीम pakistan आई तो हाइब्रिड मॉडल की बुनियाद के ऊपर इवेंट हो सकता है या इवेंट pakistan से बाहर शिफ्ट हो सकता है। तो मोहसिन नकवी ने कल मीडिया के साथ मुलाकात भी की और उन्होंने वाज़ेह अल्फाज में कहा कि इस चीज़ का कोई सवाल ही पैदा नहीं होता है कि इवेंट pakistan से बाहर मुंतकिल होगा।
तो यहाँ पर मुझे लगता है कि छोटा चेतन जो है ना, he could play a very crucial role, very crucial। वो बेटा है, बेटा पापा को राजी करे, पापा आगे गेम डाल देंगे, सिंपल is that. क्योंकि पापा जो है छोटा मोटा नाम तो है कोई नहीं, ये तो हमें भी पता है।
जो जय शाह है वो आईसीसी की सदरत संभालेंगे, वहाँ पर जो चेयरमैन शिप संभालेंगे, तो शायद उनका जो वोट है या उनका जो पलड़ा है वो शायद भारी जाए। मेरा नहीं ख्याल कि ऐसा होगा। मेरा ख्याल है pakistan क्रिकेट बोर्ड का और pakistan का पलड़ा इस वक्त भारी, क्योंकि pakistan ने सिर्फ एक इवेंट होस्ट करना है जबकि भारत ने 4 इवेंट होस्ट करने हैं। तो अगर pakistan क्रिकेट बोर्ड ये धमकी देता है,
ये तो 100% मैं श्योर हूँ कि हाइब्रिड मॉडल हुआ तो फिर pakistan अब नहीं आएगा। वर्ल्ड कप में तो चला गया था, लॉलीपॉप दे दी गई थी, लेकिन अब नहीं होगा ऐसा।
चैंपियंस ट्रॉफी या कोई इस मैटर के ऊपर बहुत ज़्यादा बोलना नहीं चाहिए, बट एटलीस्ट अगर कोई सवाल कर रहा है तो आप उस पर बात करें, कॉन्फिडेंट हो, आएंगे भाई, क्यों नहीं आएंगे, उनको आना पड़ेगा। आप कह रहे हैं मतलब हम आएंगे, मतलब डर जाते हैं इंडिया का नाम आके, I don't know क्यों।
मे बी जय शाह कुछ ना कुछ अंदर खाते गेम डालें।
अगर तो बीसीसीआई कहता है कि हम नहीं आएंगे तो फिर pakistan को भी भारत के इवेंट का बायकॉट करना चाहिए और pakistan भी वहां पर आकर।
चैंपियंस ट्रॉफी के हवाले से कि अमित शाह साहब जो फादर हैं जय शाह साहब के, उन्होंने बयानात दिए हैं। अमित शाह के लिए एक सजेशन है, उन्हें चाहिए इंडिया के जो प्राइम मिनिस्टर है नरेंद्र मोदी साहब, उनके साथ योगा किया करें, क्योंकि नरेंद्र मोदी साहब तो योगा के बड़े एक्सपर्ट हैं, तो हो सकता है उनकी जिसामत अमित शाह साहब की कम हो और उनकी सेहत के लिए अच्छा है। बाकी जयशंकर साहब, अमित शाह साहब जो भी बयानात दे रहे हैं, because of Jay Shah अब बीसीसीआई के सेक्रेटरी नहीं रहे, अब वो बन गए आईसीसी के हेड। तो ये बैक डिप्लोमेसी वहाँ से शुरू हुई है कि प्रेशर डाला जाए, और प्रेशर जय शाह साहब डलवा रहे हैं, क्योंकि वो तो कुछ नहीं बोलेंगे, वो जिस सीट पर बैठ गए वो सीट ऐसी है कि उन्हें बड़ा संभल के हर चीज़ का इस्तेमाल करना पड़ेगा। कि जो एक्स चेयरमैन थे ना आईसीसी के, स्मार्ट मूव करिए अपने आप को साइडलाइन करके जय शाह साहब को बनवा के, क्योंकि वो होते तो माइट भी जय शाह साहब के प्रेशर में आ जाते। अब क्या होगा, अब तो जय शाह साहब बन गए ना, वो क्या बोलेंगे, अभी तक तो वो कुछ नहीं बोल रहे और ना ही बोलेंगे।
इंडियन टीम pakistan नहीं जाएगी, बिलखसूस चैंपियन ट्रॉफी तो क्या किसी छोटे इवेंट के लिए भी इंडियन टीम pakistan में जाकर किसी भी ग्राउंड में किसी भी फॉर्म पर एक भी मैच नहीं खेलेगी। ये कहना है अमित शाह का, जो कि बड़े स्ट्रॉन्ग मेंबर है इंडियन गवर्नमेंट के। ये कहना अमित शाह का नहीं बल्कि यही कहना जय शाह का है। जय शाह ऑलरेडी क्लियर की बात कह चुके हैं कि अगर हमें हमारी गवर्नमेंट इंट्रोड्यूस करेगी, हमें हमारा गवर्नमेंट अप्रूव देगी कि हमारी टीम pakistan जाए तो pakistan जाएंगे, अगर हमारे गवर्नमेंट डिनाई कर दिया तो हमारी टीम pakistan किसी भी सूरत नहीं जाएगी। और अगर इंडियन गवर्नमेंट के स्ट्रॉन्ग मेंबर ये बात कर रहे हैं तो यकीन मान लें जय शाह इस बात पर मिनिमम अमल करेंगे और इंडियन टीम pakistan किसी भी सूरत नहीं आएगी। यही कहना है बासित अली का। बासित अली ने मजीद कहा कि अगर इंडियन टीम ने डिनाई कर दिया pakistan आने के लिए तो पीसीबी या pakistan क्रिकेट बोर्ड कोई भी बड़ा अहदेदार ये बात भूल जाए कि चैंपियन ट्रॉफी को pakistan में करवाना मुमकिन होगा, क्योंकि अगर इंडिया ना आया, अफगानिस्तान, श्रीलंका, श्रीलंका के बाद बांग्लादेश, उसके बाद ऑस्ट्रेलिया, इंग्लैंड, न्यूजीलैंड, ये 4-5 जो टॉप की टीम है ये नहीं आएंगी और इन टीमों के आने के बगैर pakistan किसी भी तो चैंपियन ट्रॉफी नहीं करवाएगा। और अगर खुदा न खास्ता टूटी फूटी चैंपियन ट्रॉफी हो भी गई तो रेवेन्यू जनरेट नहीं होगा, व्यूअरशिप नहीं आएगी, क्योंकि टोटली व्यूअरशिप होती है बड़े मैच, हाई वोल्टेज मैच की pakistan इंडिया की। और अगर pakistan इंडिया का मैच नहीं होगा pakistan में तो वोल्टेज बिल्कुल जीरो हो जाएगा, व्यूअरशिप बिल्कुल डाउन हो जाएगी, रेवेन्यू बिल्कुल खत्म हो जाएगा। और यही बात सोच आईसीसी, और आईसीसी का भी यही ख्याल है कि अगर pakistan में चैंपियन ट्रॉफी करवानी है इंडिया को मनाना पड़ेगा, और अगर इंडिया को राजी करना है चैंपियन ट्रॉफी खेलने के लिए तो pakistan को चाहिए, पीसीबी क्रिकेट बोर्ड को चाहिए कि वो हाइब्रिड मॉडल पे जाए, क्योंकि हाइब्रिड मॉडल पे जाना एक वाहिद हल है pakistan के पास, क्योंकि बीसीसीआई की मर्जी के मुताबिक चैंपियन ट्रॉफी होगी, ना कि पीसीबी के। पीसीबी जो कुछ मर्जी कर ले, बीसीसीआई के फैसले को अटल है, और बीसीसीआई के फैसले को जरा सा भी हिलाना कि इंडियन टीम pakistan में आकर खेल ले, हाइब्रिड मॉडल की रट को छोड़ दे, ये बात बहुत मुश्किल।
बट पॉइंट is कि आप तो बिल्कुल ही मतलब इंडिया का सवाल होता है आप कहते हैं इस पर बात ही ना कीजिए, और जब कैमरा नहीं लगा तो आप इस पर बात करते हैं। अब वो कह रहे हैं कि इंडिया की टीम ज़रूर आएगी। I wish कि इंडिया की टीम आए, मगर इशारे कुछ बुरे ही मिल रहे हैं। चैंपियंस ट्रॉफी या कोई इस मैटर के ऊपर बहुत ज़्यादा बोलना नहीं चाहिए, बट एटलीस्ट अगर कोई सवाल कर रहा है तो आप उस पर बात करें, कॉन्फिडेंट हो, आएंगे भाई, क्यों नहीं आएंगे, उनको आना पड़ेगा। आप कह रहे हैं मतलब हम आएंगे, मतलब डर जाते हैं इंडिया का नाम आके, I don't know क्यों। मतलब जब बात होती है कि इंडिया की टीम आएगी, नहीं नहीं ये सवाल नहीं पूछना, इसके ऊपर बात नहीं करनी, सब आएंगे, बस ये गोलमोल कर देना। मगर अब चूंकि हम मेज़बान हैं, चूंकि आपके ऊपर सवाल हो रहे हैं, चूंकि लोग जानना चाहते हैं कि भाई चैंपियंस ट्रॉफी पूरी pakistan में हो भी रही है या नहीं हो रही है, उसके ऊपर कोई चक्कर ही नहीं है। और आप छुप रहे हैं बातों से, उन बातों से आप मतलब आंखें बंद करने का कोई फ़ायदा नहीं है। इसके ऊपर हमें आंखें खोलनी पड़नी है और आंखों में आंखें डाल के बात करनी पड़नी है। ये फ़ायदा नहीं होगा ऐसे कि हम छुपते फिर रहे हैं और हम कहेंगे नहीं नहीं इंडिया आ रहा है और सब टीमें आ रही हैं इसलिए इंडिया भी आ रहा है। ये नहीं है भाई, सब टीमें हमें पता आ रही हैं, पहले आ चुकी हुई हैं, बट पॉइंट is कि इंडिया आ रहा है, क्योंकि अगर इंडिया नहीं आता तो फिर हमारी तीन टीमें जो जो इंडिया के साथ खेलेंगी सब उधर जाके खेलेंगी।
और खुदा ना खास्ता हमें भी ना जाके खेलना पड़ जाए दुबई में या श्रीलंका में। तो ये थोड़ी खौफनाक सूरत हाल है जिसके ऊपर थोड़ी बहादुरी दिखानी पड़ेगी हमें।
कि शायद कहीं इंडियन क्रिकेट टीम पाकिस्तान ना आई तो हाइब्रिड मॉडल की बुनियाद के ऊपर इवेंट हो सकता है या इवेंट पाकिस्तान से बाहर शिफ्ट हो सकता है। तो मोहसिन नकवी ने कल मीडिया के साथ मुलाकात भी की और उन्होंने वाज़ेह अल्फाज में कहा कि इस चीज़ का कोई सवाल ही पैदा नहीं होता है कि इवेंट पाकिस्तान से बाहर मुंतकिल होगा या फिर हाइब्रिड मॉडल की बुनियाद के ऊपर चैंपियंस ट्रॉफी खेली जाएगी। तो उन्होंने इनकार किया। जो पाकिस्तान का स्टांस चैंपियंस ट्रॉफी को लेके आए कि पाकिस्तान इंडिया के साथ जो 1 मार्च का मैच है वो अपने मुल्क से बाहर नहीं खेलने जाएगा, तो उसी के ऊपर आज भी पाकिस्तान खड़ा हुआ है। तो मोहसिन नकवी ने जय शाह के साथ जो उनकी मुलाकातें, जो उनके रवाबित, जो उनकी गुफ्तगू थी, वो भी पहली बार मीडिया के साथ शेयर की। कहा कि उनके साथ मुसलसल राब्ते में है और किसी को भी एतराज़ नहीं है पाकिस्तान के अंदर चैंपियंस ट्रॉफी के ऊपर। इंडियन मीडिया के अंदर इंडियन जर्नलिस्ट क्या खबरें लगा रहे हैं, साफ ज़ाहिर उन्होंने अपने मुल्क की बात करनी है, उन्होंने एंटी पाकिस्तान बात करनी है, लेकिन पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड पूरी तरह तैयार है और भरपूर किस्म की तैयारियां चैंपियंस ट्रॉफी को लेकर पाकिस्तान कर रहा है।
इंडिया के जो इंटीरियर मिनिस्टर हैं अमित शाह, छोटा चेतन अपना जय शाह, उसके जो पापा हैं, उन्होंने एक स्टेटमेंट दिया रिलेटेड टू, उनसे चैंपियंस ट्रॉफी से मुतल्लिक सवाल किया गया कि <clears throat> team India जाएगी पाकिस्तान, क्या हिसाब किताब है। तो वो तो हैं चूंकि पॉलिटिशियन, तो मेरा ख्याल है कि उनसे तो जवाब एक्सपेक्टेड ही था। उन्होंने कहा नहीं, हम अभी कोई किसी किस्म की बात नहीं करना चाहते पाकिस्तान से जब तक उनके मामलात नहीं सही होते। जहाँ तक बात रहेगी चैंपियंस ट्रॉफी की, तो अगर पापा जी कह रहे हैं कि <clears throat> मसाइल बहुत ज़्यादा हैं, तो बेटे के बारे में तो कुछ मीडिया आउटलेट्स ये इतला देते हुए नजर आते हैं कि वो पूरी कोशिश कर रहे हैं कि किसी तरीके से टीम पहुंच जाए। अब बीसीसीआई वाले एक जगह पर फंसे हुए हैं और वो यही है कि at the end of the day उन्हें इजाज़त चाहिए अपनी गवर्नमेंट से। तो यहाँ पर मुझे लगता है कि छोटा चेतन जो है ना, he could play a very crucial role, very crucial। वो बेटा है, बेटा पापा को राज़ी करे, पापा आगे गेम डाल देंगे, सिंपल is that. क्योंकि पापा जो है छोटा मोटा नाम तो है कोई नहीं, ये तो हमें भी पता है। मे बी जय शाह कुछ ना कुछ अंदर खाते गेम डालें। अब उसी के वाइस वर्सा अगर पाकिस्तान की टीम अपनी गवर्नमेंट की किसी पोजीशन को लेकर इंडिया में होने वाले किसी